मनी पुर्दे बेच होई दरिंदगी नो लेकि अज पूरा पारत शर्म सार है लेकिन बड़े अफसोस दी गाल है कि इनने महीने भी तन तो बात देश दे परदान मंत्री अजे तक जो एक्शन लेना चाहिदा है ओ लेंदे नजर नहीं आ रहे हैं कमजोर सरकार है कि केंदर सरकार दे उपर के सिदा प्रेशर है जा मनी पुर्दी सरकार दे उपर के सिदा प्रेशर है कि उना लोकां दे खलाफ अजे तक एक्शन क्यों नहीं लिया जिना ने दो औरता नो नंगियां करके बकैदा सडक दे उपर कुमाया और उन्हा दे नार ध्रिंदगी कीती कि उन्हा औरता नों इनसाफ मिल पाएगा केंदर सरकार खमोश है और उपरों जिस तरह दा भ्यान मनिपूर्दी सरकार दाया उसने होर शर्मसार कर दता है लेकिन किते न किते लोग चुप नहीं बेठेंगे लोग अजबी केंदर सरकार दा विरोध कर देने लोग अजबी राजे सरकार दा विरोध कर देने और पूरा पारत जड़ा है वो केंदर सरकार दे उपर तंज कसदा नजर आ रहा है उन्ता मान जोग सुप्रीम कोर्दी ये गल करिये थे उन्हां ने भी खूप टिप्णियां की तियाने और नंबर एक उन्हां ने मतलब सुप्रीम कोट टिप्णियां ने सब तो पहला है कनून विवस्ता थे सवीधानिक मिशिनरी फेल होई है क्योंकि कनून विवस्ता नाम दियो थे कोई चीज ही नहीं सेगी और सभी दाने के मशिनरी जड़ी पूरी तरह तैस्ट नेस कर देती है और डीजी पी मनी पूर निजी दौरते पेश होना होना मतलब जो करांगी वो इत्थे पुगतांगे यह दे विच कोई शक नहीं है जे आज कुछ एक मंत्री जड़े ने इस त पनेत है एदा मतलब एन है कि अकाल पुर्ख दी दरगा जड़ी है उना ले खुली है अकाल पुर्ख दी दरगा दे वेचे इना दा उना दी अदालत दे विच इना दा ओ हाल होएगा जो तुसी कदे देखना पसंदनी करोगे और पुलीस दी जांच जड़ी यह लोड तो बहुत सो तरह है जिस तरह ने जांच पुलीस दी होनी चाही दिया पुलीस तो क्यों उमीद रख सकते हैं जेस है जो समनें बहता ने वह ए देता है चुपचा पे तमाशा वेखती रही बीबिया दे मामले पेच एफ आई यार दर्ज करंच होई देरी क्यों देरी होई है ए तुसी आप सोच सकते हो मोदी सावे की हो रहा है अच्छे दिन आने वाले है 14 तो अपा सुन दे आ रहे हैं जो हलात देश दे बढ़ा देते गएने सरकाराने किसे तो छुपे होई नहीं है कानून विवास्ता ते कंट्रोल गवा चुकी है पुलीस पुलीस भी नथिंग है पुलीस भी समय कुछ भी कर दी नजर नहीं आ रहे मनी पुर दी इस कटना तो बाद किते ना किते होन सरकार नू जवाब देना पाएगा और कोट खास करके सुप्रीम कोट बड़ी सक्त होई है ते होन होवेगा दोद दा दोद दे पाणी दा पाणी